Hi everyone, my name is Deepak Gupta. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pipe symbol in exception handling, right. Previous video में हमने डिस्कस किया था try with multiple catch blocks, very very important for the interview purpose. अगर जहां आपका छूट गया था प्रीवियस वीडियो देख लो। बेसिकली बोल सकते हो try with multiple catch blocks का ही ये रिप्लेसमेंट है, आप ऐसे बोल सकते हो, ठीक है। चलिए हम बात करते हैं pipe symbol होता क्या है। देखो मैंने यहाँ पे डेफिनेशन लिखा, a single catch block has the possibility to handle multiple exception by separating the each with pipe symbol in the catch block. Clear point? एक ही catch block के अंदर मल्टीपल टाइप्स के एक्सेप्शन आप बता सकते हो हैंडलिंग, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट? जैसे प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था ट्राई के साथ मल्टीपल catch blocks हमने डिक्लेयर किया था अलग अलग एक्सेप्शन को हैंडल करने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे एक ही कैच में आप एक ही catch ब्लॉक में सारे एक्सेप्शन बता सकते हो, ठीक है ना। नेक्स्ट आप ऐसे भी बोल सकते हो, देखो मैंने यहाँ पे लिखा है the pipe symbol is use in multi catch exception handling, ठीक है। Multi catch allows you to catch multiple types of exception in a single catch block. मतलब एक सिंगल catch ब्लॉक में आप मल्टीपल टाइप्स ऑफ एक्सेप्शन बता सकते हो हैंडल करने के लिए, हैंडल कर सकते हो, ठीक है ना। The pipe symbol is used to separate the different exception types within the catch blocks. Clear point? Next point देखो लिखा है it was introduced in Java 7. Basically JDK के 7 वर्जन में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट? चलिए अब इसका सिंटैक्स देखते हैं। हमने यहाँ पे ट्राई लिखा है, ट्राई के अंदर आपका ये आपका जो भी एक्सेप्शन आप डिक्लेयर करोगे यहाँ पे, जिसमें एक्सेप्शन आने की चांसेस है वो वाली कोड यहाँ पे लिखोगे। देन कैच में देखो एक्सेप्शन टाइप वन टू, इसी तरीके से थ्री फोर फाइव आप एक्सेप्शन टाइप बता सकते हो। क्लियर है? देन कैच आपका ब्लॉक का कोड होगा, हैंडलिंग कोड, ठीक है। चलिए दो चार एग्जाम्पल हम डिस्कस करेंगे, तो एग्जाम्पल से ज्यादा आपको क्लियर हो जाएगा। चलिए ठीक है, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक फाइल बना लेता हूँ, इसको सेव कर दिया मैं पाइप डॉट Java, ठीक है, पाइप डॉट Java. चलिए हम बेसिकली क्लास बना लेते हैं। क्लास का नेम दे दिया मैंने यहाँ पे क्लास पाइप, ठीक है, पाइप, क्लियर है पॉइंट, पाइप ही दे देता हूँ क्लास का name, and then main method. चलिए अब यूजर से इनपुट लेना है तो आप क्या करोगे, स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बना लो, है ना। तो हम यहाँ पे इसका एग्जाम्पल कवर करेंगे, स्कैनर सेमीकोलन, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे अर्थमेटिक एंड आपका जो ArithmeticException और आपका जो array index out of bound exception, दोनों मुझे ट्राई ब्लॉक के अंदर डिक्लेयर करना है। चलो अर्थमेटिक के लिए तो हम यूजर से इनपुट करवा लेते हैं वैल्यू, तो स्कैनर का ऑब्जेक्ट बना लो, Input equal to new scanner, then system dot in. ये पाइप बहुत बार पूछा गया है, याद रखना। ये try with multiple catch blocks का ही ये रिप्लेसमेंट है, याद रखना। उसमें हम लोग क्या करते थे, ट्राई के साथ मल्टीपल catch blocks डिक्लेयर करते थे मल्टीपल एक्सेप्शन को हैंडल, टाइप्स को हैंडल करने के लिए, है ना। तो आप मल्टीपल नहीं डिक्लेयर करके एक ही catch ब्लॉक में सारे एक्सेप्शंस बता सकते हो, तो वो है आपका पाइप। क्लियर है पॉइंट? चलिए ट्राई के अंदर मैं यहाँ पे करता हूँ, यहाँ पे मैंने एक यूजर को मैसेज दे देता हूँ, system dot out dot print L N enter a number, कोई नंबर इंटर करो, एंड देन हम उसको एक वेरिएबल में रख लेते हैं a equal to input dot next int, next int, ठीक है। जैसे यूजर ने इंटर किया हमने ए वाले वेरिएबल में रख लिया, आई होप क्लियर है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, system dot out dot print L N, यहाँ पे ए डिवाइड बाय, मैं यहाँ पे टेन डिवाइड बाय कर देता हूँ, ऐसे टेन डिवाइड बाय ए, जो भी ए में आप वैल्यू इंटर करोगे उसको टेन से डिवाइड करेंगे, क्लियर है। और दूसरा मैं यहाँ पे exception array index out of bounds exception मैं बता देता हूँ, एरे ले लेता हूँ, A double R equal to, मैंने यहाँ पे कुछ एरे में वैल्यू स्टोर कर दिया, चलिए क्लियर है, हमने वैल्यू स्टोर कर दी। ये हमने बेसिकली दो बताया, एक ArithmeticException और एक array index out of bounds exception, ठीक है। तो इसको हैंडल करने के लिए हम यहाँ पे catch block क्लियर करेंगे। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, सबसे पहले आपका ArithmeticException, arithmetic pipe symbol से आप क्या करोगे, इसको सेपरेट कर लो, then array index out of bound exception E दिया मैंने रेफरेंस वेरिएबल, एंड देन यहाँ पे मैं क्या कर देता हूँ, प्रिंट करा देता हूँ, system dot out dot print L N E, clear है पॉइंट। और ये जो एरे है यहाँ पे भी मैं क्या करता हूँ, इसको प्रिंट करा लेता हूँ ताकि आपको इसमें एरर आएगा तो इसका भी आपका जो होगा एक्सेप्शन प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे एरे का क्या करता हूँ, इंडेक्स नंबर फाइव पे कौन सी वैल्यू हो, वैसे तो फाइव बेसिकली है ही नहीं, जीरो नंबर इंडेक्स से स्टार्ट होता है, जीरो वन टू थ्री ही है, मैंने फाइव लिखा है, फाइव नंबर पोजीशंस पे कोई भी इंडेक्स पे वैल्यू है ही नहीं। चलिए देखते हैं इसको चला के थोड़ा, ये चलता ही नहीं, ठीक है। ये बेसिकली आपका अनचेक्ड एक्सेप्शन है दोनों, ठीक है ना। चलिए कंपाइलर ओपन कर लेता हूं मैं।
मेरा फोल्डर है डेस्कटॉप पे, तो सी डी डेस्कटॉप पे चले जाता हूँ। देन Java नाम का फोल्डर है, C D Java, then Java C and then file का नेम है आपका पाइप डॉट Java मैंने दिया है, ठीक है। चलिए कंपाइल्स फाइन, और आपका क्लास का नेम मैंने दिया है यहाँ पे पाइप। चलिए तो देखो इंटर नंबर मैंने टू इंटर किया, तो यहाँ पे देखो तो एरर तो अर्थमेटिक पे नहीं आया, लेकिन आपका array index out of bound exception आया, ठीक है, बाउंस एक्सेप्शन। अगर मैं यहाँ पे फिर से कंपाइल करता हूँ और जीरो मैंने इंटर किया तो यहाँ पे देखो ArithmeticException आ रहा है, मतलब दोनों टाइप्स के एक्सेप्शन आपको catch ब्लॉक के अंदर आ रहा है, ठीक है। अगर जहाँ अर्थमेटिक आ गया तो आपको पता है रेस्ट ऑफ द जो कोड है वो आपका चेक ही नहीं होगा ट्राई ब्लॉक के अंदर, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, जब ये रेस्ट ऑफ द कोड ही चेक नहीं होगा तो फर्स्ट वाला एक्सेप्शन जो आया उसको यहाँ पे प्रिंट कर देगा। और यहाँ पे अगर जहाँ मैं हैंडल कर लेता हूँ, यहाँ मैं टेन डिवाइड बाय टू दे दिया, ठीक है। चलिए देखते हैं एक बार फिर से मैं इसको कंपाइल कर लेता हूँ एक बार। मैंने जीरो दिया और यहाँ पे देखो catch ब्लॉक में वहां पे हैंडल हो गया, ये प्रिंट हो गया आपका, ठीक है। ये वाला नहीं चला क्योंकि इसमें आपका क्या है कि यहाँ पे एक्सेप्शन आ गया, एक्सेप्शन आ गया तो ये वाला रेस्ट ऑफ द कोड तो चलेगा ही नहीं, ठीक है, क्लियर है। ये थोड़ा ध्यान में याद रखिएगा आप लोग, अगर जहाँ ये एक्सेप्शन नहीं आया तब ये वाला चेक होगा, ठीक है। ये हमने प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस किया था डिटेल्स में, ठीक है। अब यहाँ पे देखो मैंने टू इंटर किया, यहाँ पे कोई एरर नहीं आया आपका अर्थमेटिक वाले में, तो आपका दूसरा एक्सेप्शन यहाँ पे प्रिंट हुआ। एरे में आपका क्या है, array index, array index out of bounds exception है। क्लियर है पॉइंट? तो ये है एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट पाइप का। आई होप क्लियर है आपको। चलिए और एक दो एग्जाम्पल हम डिस्कस करते हैं। तो ये बेसिकली हुआ क्या कि ये ट्राई के साथ आपको मल्टीपल catch blocks डिक्लेयर नहीं करना पड़ा, एक ही catch ब्लॉक के अंदर आप मल्टीपल कैच, अ, एक्सेप्शन टाइप्स बता दिए, ठीक है ना, क्लियर है। तो एक ही catch ब्लॉक के अंदर हैंडल हो रहा है मल्टीपल एक्सेप्शन, है ना। चलिए अब example number two, example number two हम देखते हैं। मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, चलिए देखिए इसी में मैं इसको हटा देता हूँ अब, और यहाँ पे लिखता हूँ थ्रेड डॉट स्लीप, ठीक है। ये कौन सा एक्सेप्शन है बेसिकली, ये है आपका इंटरप्टेड एक्सेप्शन, है ना, जो आपका क्या आता है कंपाइल टाइम। चलिए इसको हम यहाँ पे मेंशन बता देते हैं, इंटरप्टेड एक्सेप्शन पाइप से हमने एक और बता दिया यहाँ पे, सपोज करो इसमें ArithmeticException बता देता हूँ, जबकि अर्थमेटिक इसमें आने की चांसेस ही नहीं है, नहीं है ना, क्लियर है। ये इंटरप्टेड एक्सेप्शन आया। अगर जहाँ मैं ऐसे डिक्लेयर करता हूँ और इसको फिर से चलाता हूँ, देखते हैं क्या आता है आपका।
देखो यहाँ पे चल गया, क्लियर है पॉइंट। तो ये वाला एक्सेप्शन तो यहाँ तो हैंडल हो रहा है, ठीक है ना, क्लियर है पॉइंट। अब एक और एक्सेप्शन यहाँ पे दे, देख के देख लेते हैं हम लोग, जैसे file input, file input stream, file की डेटा को रीड करने के लिए, ठीक है। तो हम यहाँ पे दे के देख लेते हैं, इसके अंदर फाइल मैंने दिया, यहाँ पे फाइल का नेम दे दिया Gupta dot T X T, ऐसा कोई मेरा फाइल है ही नहीं, ठीक है। और इसके लिए आपको यहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा, क्या इंपोर्ट करना पड़ेगा, Java dot I O package, input output package, clear है पॉइंट। चलिए डॉट स्टार लगा दिया। अब मैं इसको कंपाइल करता हूँ, देखो यहाँ पे क्या आ रहा है आपका, फाइल नॉट फाउंड एक्सेप्शन। तो ये कंपाइल टाइम पे आया file not found exception, clear है पॉइंट। तो ये एक्सेप्शन यहाँ पे मैच कर रहा है और ये आपका प्रिंट हो गया। अब यहाँ पे फाइल नॉट फाउंड तो हमने दिया ही नहीं है, ये देखो नहीं दिया है ना, यहाँ पे तो मैंने एक्सेप्शन ये बताया ही नहीं है। तो आपका कौन सा प्रिंट हो रहा है, डिफॉल्ट वाला। चलो मैं यहाँ पे बता देता हूँ, file file not found exception, ठीक है, क्लियर है, फाइल नॉट फाउंड एक्सेप्शन। चलिए इसको सेव कर लेते हैं एक बार, सेव करके चलाते हैं। Clear screen, compile fine, and then हम लोग इसको रन करते हैं। Java फाइल का नेम है मेरा पाइप, सॉरी पाइप। देखो यहाँ पे अब एरर आ रहा है क्या, फाइल नॉट फाउंड एक्सेप्शन, और ये गुप्ता फाइल है ही नहीं। इससे पहले आपका आ रहा था क्या कि इसको हैंडल करो, मतलब आपका कंपाइल टाइम पे क्या आता है, वार्निंग आता है। मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। कंपाइलर आपको बताता है कि इसको आप रिपोर्ट करो यूजिंग ट्राई कैच या थ्रोज कीवर्ड, इसको हैंडल करो ताकि आगे प्रॉब्लम ना आए, मतलब इन फ्यूचर ये एक्सेप्शन नहीं आए, ठीक है। तो एक्चुअल जो एक्सेप्शन आता है ना आपका, वो रन टाइम पे आता है, ये ऑलवेज याद रखना, ठीक है। और कंपाइल टाइम पे ऑलवेज आपका वार्निंग मैसेज आता है, ठीक है, ताकि इसको आप हैंडल कर लो, आगे जाके प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। ये है एग्जाम्पल नंबर टू। चलिए इसको मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। एग्जाम्पल नंबर थर्ड, समझना इसको, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ये हटा दिया यहाँ से, और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आई ओ exception. अब ये देखना आईओ पेरेंट क्लास एक्सेप्शन है, चाइल्ड ये आपका file not found child class exception है, ठीक है। तो इस केस में आपका क्या एरर आता है, देखो यहाँ पे मैंने दोनों डिक्लेयर कर दिया है तो क्या एरर आएगा, लेट मी चेक। देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो क्या आ रहा है, error alternatives in multi catch statement can not be related by sub classing, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एरर आ रहा है, क्लियर। आप ऐसे भी नहीं कर सकते कि जब पेरेंट क्लास डिक्लेयर कर दिए and then child class exception declare करते हैं, तो ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये सब पूछा गया इंटरव्यू में। क्लियर है पॉइंट, आई होप क्लियर है। देन नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो लास्ट, और हम क्या कर लेते हैं, एक दो एग्जाम्पल और डिस्कस कर लेते हैं। सपोज एग्जाम्पल नंबर फोर, अब यहाँ पे जो हमने यहाँ पे डिक्लेयर किया है, अब इसको एक और catch ब्लॉक में ले लेता हूँ और यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया, ठीक है। ये तो आप समझ ही गए, तो ये हम नहीं कर सकते, तो इसको हटा देता हूँ और यहाँ पे मैं सबसे पहले इंटरप्टेड ही बता दिया, ठीक है। एंड देन इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट। अब यहाँ पे बता देता हूँ इस जगह पे मैं arithmetic, ArithmeticException and then यहाँ पे pipe symbol से हमने बता दिया string, string index out of bounds exception, ठीक है। बाउंस एक्सेप्शन डबल ई दे दिया रेफरेंस वेरिएबल। और यहाँ पे मैं क्या कर लेता हूँ, एक और एक्सेप्शन डिक्लेयर कर देता हूँ, system dot out dot print L N ten divide by zero. अब मैंने यहाँ पे देखो string index out of bounds exception दिया हूँ, अर्थमेटिक तो यहाँ पे मैंने मेंशन किया, लेकिन ये ऐसा कोई एक्सेप्शन इसमें चांस ही नहीं आने का, ठीक है ना। String index out of bounds exception, अगर जहाँ आप ऐसा डिक्लेयर कर देते हो तो क्या होता है, एरर आता है? नहीं, एरर नहीं आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये वाला मैच कर रहा है तो आपका ये वाला प्रिंट हो जाएगा। क्लियर है पॉइंट? चलिए हम देख लेते हैं। अब मैं इसको यहाँ पे कंपाइल करता हूँ, क्लास का नेम है पाइप। चलिए देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, फाइल नॉट फाउंड एक्सेप्शन, ठीक है। तो फाइल नॉट फाउंड बेसिकली ये वाला फाइल इसको नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे प्रिंट कर दिया। अब इसमें आपका एरर नहीं आया है, ठीक है। अब मैं इस वाले लाइन को यहाँ पे कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। अब देखना इसको कमेंट कर दिया, फिर से मैं कंपाइल करता हूँ। अब यहाँ पे क्या आ रहा है देखो, फाइल नॉट फाउंड एक्सेप्शन मैंने कंपाइल, आ ये चीजें यहाँ बता रखा है ना मैंने, तो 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 आप क्या करो, इसको हम इसलिए आ रहा है कि इस इस वाले बेसिकली जो हमने ये कोड लिखा है ना, इसमें फाइल नॉट फाउंड की चांसेस ही नहीं है आने की, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन, चलिए ई ऐसा लिखता हूँ। अब मैं एक बार कंपाइल करता हूँ, देखते हैं क्या आता है इस बार। देखो चल गया, क्लियर है पॉइंट। और आपका क्लास का नेम है पाइप। देखो अब क्या आ रहा है, अब आ रहा है आपका ArithmeticException. क्लियर है पॉइंट, समझ गए ना, आई होप क्लियर। अब ये वाला चेक हो रहा है, अगर जब मैं इसको भी हटा दूँ तो आपका आपका यहाँ पे जो हो रहा है क्या इस ये वाला एक्सेप्शन तो हमने यहाँ पे डिक्लेयर ही नहीं किया है, ठीक है, तो इसमें तो एरर आएगा, आपको भी पता है। क्लियर है पॉइंट। तो इस टाइप के क्वेश्चंस पूछा जाता है। तो आप देखो हमने दो catch block डिक्लेयर किया और दोनों पाइप, मतलब इसमें भी पाइप हमने बताया, इसमें भी पाइप, मतलब दो से ज्यादा, एक से ज्यादा, दो तीन चार आप बता सकते हो। मैंने इसमें भी दो बताया एक्सेप्शन, इसमें भी दो टाइप के एक्सेप्शन, ठीक है। तो आप ऐसा बता सकते हो, मल्टीपल catch blocks में मल्टीपल आप एक्सेप्शन बता सकते हो एक ही catch blocks के अंदर, ठीक है। या आप ये दो हमने चार लिखा है ना, ये दो इसमें दो इसमें, टोटल फोर हो गया, तो आप फोर एक ही catch ब्लॉक में डिक्लेयर कर सकते हो, या ऐसे भी कर सकते हो। मैंने दोनों तरीका बता दिया आपको, ऐसा कुछ नहीं है। क्लियर है पॉइंट, आई होप क्लियर है। ये है बेसिकली pipe symbol जो Java के जेडीके के सेवन वर्जन में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था, ताकि try with multiple catch blocks को कम कर सके, उसकी जो रिप्लेसमेंट है बोल सकते हो, ठीक है ना। क्लियर है, आई होप क्लियर है आपको, ठीक है ना। इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, प्रैक्टिकल करोगे तो कॉन्सेप्ट क्लियर रहे, ठीक है ना। एंड लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो यार। मिलते हैं next video, thank you, bye bye.